आपके फैनल तर्म के सेलिबस मेंने सुटार्ट करेंगे तो थो फैनल ग्या रहा है रेश्यू एन प्रोपोशन या आपके लिए बिल्कुल न्यू है तो इसको अच्छे से आप वीडियो देखिएगा और अच्छे से समझिएगा तो फॉस्टा फॉल्म क्या समझेंगे इस ज Brew यह जो हमारा चैप्टर यह सॉररी एक्सर साइज है नाट चैप्टर बोलेंगे चैप्टर तो दोनोrios हमारा NS impostor की थे लिउन प्रपोशन इस एक्सर सैज्टर में जुक्सा समझेंगे inoster for all में क्या समझें remain q what is ratio ratio क्या होता है ठीक तो एक example से समझते है example आपका यहाँ पर given है तो मैं उसी example से आपको बताऊंगे क्या कर रहा है ratio ratio concept of ratio तो concept क्या है कि मुधित एंड रूचीर ठीक है got 80 marks and 60 marks in their mathematics class text respectively sorry class test respectively ठीक है तो मुधित एंड रूचीर जो है वो 80 marks और 60 marks पाते हैं math की class test में ठीक है their marks can be compared in two different way इनके जो marks है यह जो जितने भी number इनको मिले हैं इनको हम compare कर सकते हैं दो तरीके से ठीक first क्या है comparison by difference difference कित्रों compare कर सकते हैं मतलब कि किसको कितने जादे marks मिले तो कितना जादे मिला वो चीज़ आपको यह देखके कि लग रहा होगा कि जो मुदीद है उसको 80 marks मिले हैं andולra litkrach 60 marks तो किसका जादे होगा वोगा मुदीद का होगा है ना कितना होगा तो हम किया कर सकते हैं मतल्टों मिनस को कर सकते हैं 20 marks कितना जादे हैं चक तो रिखा भी है कि we say that Mudit got 20 marks more than Ruchir तो मतलब Mudit जो है वो 20 marks जादे पाया है किसे Ruchir से first हमारा है first क्या कर सकते है difference कि थूर हम बता सकते है compare करके ठीक है second क्या कर रहा है कि comparison by division हम division कि थूर कैसे compare करेंगे ठीक तो यहां पर क्या होता है कि हम ऐसे बोल सकते है कि जो Mudit के जो marks है वो 80 divided by 60 या 80 upon 60 times है किसके Ruchir के मतलब यहां पर क्या रहता है times कितना more than नहीं बताय रहा है यहां पर times के में compare कर रहा है ठीक है तो 80 upon 60 times है Ruchir से Mudit के जो marks है 80 upon 60 times है किसके Ruchir से तो यह divide का एक part है मतलब यह fraction में शो कर रहा है तो इसका क्या मतलब है कि 60 को हम 80 से divide भी कर सकते तो times वो शो करेगा ठीक तो जब हम दोनों quantities को अगर हम division के थू compare करते हैं तो वही हमारा क्या कहलाता है ratio कहलाता है ठीक मतलब अगर two quantities or numbers of same kind we divided one of them by the other अगर हमें किसी भी number का किसी भी quantity का अगर हमें ratio जानना है दो different का ठीक है तो हम क्या करेंगे उनको divide कर देंगे अगर हम divide करेंगे तो में ratio मिल जाएगा ठीक तो इस जो pattern दिया गया माले जे हम number ना लेकि हम लिखें कि if a and b are two numbers a और b दो numbers है ठीक है तो उनका जो fraction होगा a upon b इसको क्या बोला जाएगा ratio of a and b यह क्या जाएगे ratio of a and b हो जाएगे ठीक ratio को हम indicate कैसे करते हैं इस दो dot से जो dot होता है इससे हम indicate करते हैं dot का मतलब a is to b देखो यहाँ पर लिखा है a is to b ठीक यह फिर a to b पढ़ते हैं ठीक ratio का यह symbol होता है यह जो dot है यह ratio के क्या है symbol है ठीक है तो यह मतलब आपको बताता है कि ratio को हम कैसे express करेंगे ठीक है और हाँ एक चीज़ always चलिए उसको में बात में बताती हूँ तो यह symbol होता है और यह हमारा क्या होता है ratio को indication करने का तरीका ठीक है अब हम बात करते हैं कुछ points पे कुछ हमें पॉइंट से याद रखने है जैसे फर्स्ट क्या कह रहा है कि the ratio is expressed in the simplest form always मतलब रिशियो का हम कैसे इंडिकेट करते हैं always simplest form में मतलब हम क्या करेंगे fraction दिया गया होगा तो अगर वो divide होने वाला होगा cut होने वाला होगा दोनों तो हम उसको क्या करेंगे पहले cut कर लेंगे ऐसा cut करेंगे कि उसके बाद मतलब वो किसी और नमबर से divide ना हो पाए ठीक है इसको आपको copy में write करना पड़ेगा ठीक है तो इसको लिख लिख लिजेगा हम represent कैसे करते हैं रिशियो को a double dot dot b पढ़ते क्या है a is to b या a to b ठीक है यहाँ ऐसे dot रहेगा ठीक तो रिशियो क्या होता है यह compare होता है किसमें division में division के तूर जब किसी दो numbers को compare करते है यह दो quantity को compare करते है उसे क्या बोलते है ratio बोलते है ठीक है तो हाँ एक चीज़ और रहाद रखिएगा कि जब कभी भी आप किसी भी number को compare करिए गा किसी भी quantity को compare करिए गा तो उसकी unit आपकी सेम होनी चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक मालीजे आप compare कर रहे हो को एक नमबर आपका मीटर में होना चाहिए तो दूसरा नमबर सेंटियमिटर में आपको क्या करना होगा दोनों को आप मीटर में करिए तब compare करिए या फिर आप उसको सेंटिमिटर में कर लेजे तब compare करिये ठीक है और हाँ most important thing ratio की कभी कोई unit नहीं होती है ratio का खुद का कोई unit नहीं होता है अगर कोई भी number आपका यहाँ पे दिया गया जासे यहाँ पे देखो यह तो number दिए गया ना यहाँ पे देखो यह पैसे और रुपीज थे तो यह तो यहाँ पक्या है हम यह तो इसको पैसे में कर लें रुपीज को भी या फिर हम इस पैसे को रुपी में कर लें ठीक तो हमने यहां पर क्या किया यहां पर हमने पैसे को रुपी में कर लें तो दोनों क्या हो गया है पैसे हो गया है तो यह क्या हो गया है तो यूनिट सेम हो गया तब हम कंपेर करते हैं अब हम ऐसा कि इसका simplest form हमें पता चल जा है मतलब इसको ऐसे नंबर से डिवाइड करिए कि यह दोनों कट जाए भी और उसके बाद वो नंबर किसी नंबर से ना कटे तो यहां पर 75 से डिवाइड कर देगा तो 1 upon 4 आया है अब देखो यहां पर दिया गया दे नंबर ऑफ बाइड ग्ल्स इन स्कूल इस फाइफ हंड़ एंड तो इसको हम ऐसे डिविजन फॉम में लिख लेंगे उसके बाद इसको ऐसा कट करिए कि यह जो दोनों नंबर से हैं किसी एक नंबर से डिवाइड हो जाए और कब तब कट करना है कि जो में लास्ट में नंबर आयना वो किसी और नंबर से कि डिवाइड ना हो पाएं तो दोनों सेम से ही आपको डिवाइड करना है मतलब अगर आप इसको 25 से डिवाइड करिए इसको 5 से डिवाइड करिए इसको 5 से डिवाइड करिए ठीक है इस तरह करते हैं ठीक हम क्या लिखेंगे रेशियो इस इकोल तो किसका पूछा है फाइफ एंटेन तो हम फाइफ अपॉन टैन लिखेंगे यह से करके हम दिवाइट फॉर में इसको रिप्रेजेंट करेंगे तो आपको क्या देखके लग रहा होगी फाइफ से फाइब ही कट जाएगा और फाइफ आपको का देखके ओआफ दिवाइट वाइट वाइफ कर दीजthose पाइब डिवाइट उल् Lee अर फाइट तें डिवाइट हो जाएंगे और जाए पाइफ दो हमूद दुधर को सब्सक्रू बर्बामार फाइफ ड़िवाइड होंन में इस तो तो अं पारीगा एगा उ तो य तो ठीक है अब देखो जैसे यहां पर मीट इसको आप कर लोगे 21 ए 28 है तो 7 से दोनों को डिवाइट करेंगे तो यह दोनों डिवाइट हो जाएंगे है ना तो यह तो यह किसी से डिवाइटने को तो 7 इस थू 6 है इसका कश्गा यह से करना है यह 100 पांड़ीटर है और यह 1 relatively तो सबसे पहले आप किलो मीटर को मीटर में अगयों कर दीजican क्यों कि आपको वह तेजिको आक लिए आंडर安च के लिए जैए थम्में रिखेंगे फिर अगेन ratio is equal to क्या दिया गया है 100 meter upon 1 kilometer यह दिया गया गया नहीं तो दोनों unit अलग-अलग है हम एक unit में convert करेंगे तो क्या करेंगे कीलो meter को में convert करेंगे तो क्या हो जाएगा 1000 meter तो यहां से हट जाएगा तो यहां जीन bisschen से 10 काणिल हो या फिर 10 से 10 काणिल हो यह बज गया बज़ गया 1 अपान 10 तो बन अपन 10 यह क्या पेस्ट आप कर रहा है हमारा रेश्यों कर तो कि अब इसके आगे हम डिवाइट नहीं कर सकते हैं थी कि है सीवानी के भी मार्स को तो क्या करोगे लिखोगे नेहा गॉट मार्स इस इग्वल टू एट एट हंड़ेट फिफ्टी अपन कितना पाई है वन थाउजन पाई है ना वन थाउजन तो रेशियो निचे लिखे आप यह जिससे डिवाइड होगा उससे डिवाइड करके यहां पे आप रिश्यो सो कर सकते हो ठीक है वैसे सीवानी के साथ भी करिएगा हो जाएगा थूट कर आए कि आउट आप 32 टीचर इन इन इसकूल ट्वैल और मिल एंड रिमेनिंग और फिमल एक स्कूल में 32 टीचर जिसमें 12 जो है वह मैल है बाकि जितने हैं टीचर से वह क्या है फीमेल है ठीक है फाइंड रिश्यो अफ नमबर ऑ फेल टू अब आपको रिश्यो बताना मिल टू फेल मेल तो सबसे पहले निकालेंगे पिर फिमल कितने है प्या करोगे 32 से 12 को माइनस कर दो है है तो ट्वेंटी क्या है स्थिमेल है और सी कितने हैं क्वेल होंगे से डिवाइड करते हैं तो हो जाता है कि 5 अभी भी यह 2 से डिवाइड होगा तो 2 से डिवाइड कर देजे अगें ठीक तो यह जाएगा 3 अपन 5 तो 3 अपन 5 किसी से डिवाइड नहींगा तो इसका male to female का रिश्यो क्या हो जाएगा 3 is to 5 ठीक है फिर 2 के करा है male to total number of teacher male to total number of teacher मतलब male आपका 12 है और total number of teacher कितने है 32 मतलब female and male दोनों मिला के कितने है 32 तो 12 अपन 32 में आपको वह बताने है रिश्यो बताने है फिर total teacher to female तो 32 अपन 20 लिखेंगे उसको आप बताना है ठीक है इस तरह कर लेजेगा फोर के करें कि जाया is 1.3 30 मीटर तॉल and श्वसी इस 1 मीटर 25 सेंटी मीटर तॉल what is the ratio of their height अब आपको यह देखो यहां पे 1.35 30 मीटर है न तो यह भी आपको क्या है यह दोनों का प्रेश्यो निकाले जाए इनके heights के तो आप ऐसे लिखोगे 1.30 अपन 1.25 अब इसको डिवाइड करी अगर रिवाइड होता है किसी नंबर से तो डिवाइड करके इसको आपसे बता दीजिए देखो यहां पर decimal दोनों प्लेसेस पर सेम से में तो decimal हट जाएगा तो यह क्या जाएगा 130 अपान 125 ठीक इसके बाद इसको आप डिवाइट करिए और इसको सिंप्लेस्ट फॉर्म में कनवर्ट करिए is the ratio 15 is to 30 is equal to 450 is to 900 क्या 15 is to 30 जो है वो इक्वल है 450 is to 900 तो आप इसको देख लिजे 900 को सिंप्लेस्ट फॉर्म में कनवर्ट कर लिजे देखे क्या दोनों सेम आते हैं अगर दोनों सेम आ गए इसका मतलब वी इक्वल है तो लिखेंगे yes नहीं आते हैं तो नों ठीक six के कहा रहा है कि a man earn rupees 1800 per month his wife earn 1500 per month find the ratio of man income to the wife's income to the total income of the two यहां पर total बताने मतलब इन दोनों को add कर लिजेगा तो wife का income 1500 upon क्या हो जाएगा total income इन दोनों को add कर लिजेगा तो नीचे लिखेंगे ठीक है ऐसी wife income to man income ऐसी आप find out कर सकते हो ठीक seven के गरा है कि the length and the breadth of a field is 35 meter and 20 meter respectively find the ratio of length to the breadth length to the breadth आपको ratio बताना है तो 35 upon 20 अब जखो यह जिसे divide हो और divide करके short form इसको simplest formे करके इसको बाद लिख दीजेगा find the ratio of 9 meter and 200 centimeter तो यह तो 9 meter को आप सेंटीमेटर में convert कर दीजेए 200 को आप सेंटीमेटर को आप मीटर में convert कर दीजे किसी एक में convert करके आप करिएगा जैसे मैंने यहां पर बताया था ना यह वाला first वाला करेगा इस तरह ना इन के करें कि the ratio of heights of Rahul and Mohit is 4 is to 3 if the ratio if Mohit is 1.5 meter tall find the height of Rohit यह जो height का ratio दिया गया है वो दिया गया है किसका Rohit and Mohit का ठीक है तो अगर Mohit जो है वो 5.1.5 meter tall है तो आपको बताना क्या है कि Rohit की height क्या होगी ठीक चलिए इसको करते हैं देखो क्या करेंगे दर यह है ना लिखेंगे ratio of of the height heights of Rohit and Mohit Rohit and Mohit is equal to 4 is to 3 यह जागा ना तो हम इसको यह से लिख सकते हैं मतलब इसका क्या है कि let Rohit Rohit's height Rohit की height क्या हो जाएगी 4x जब हम इसको अलग लिखते हैं तो यह से लिखते हैं हमें x की value find out करनी होती है ठीक है तो Rohit की height हो जाएगी x हो जाएगी and Mohit की height क्या है यह तो हमें exactly पता नहीं है क्योंकि हम simplest form में किये हैं तो कोई नहीं कोई number तो इसमें multiply हुआ होगा ठीक है तो उसी number को हम find out करते हैं कि किस numbers की तुरह हम इसको simplest form में convert किये हैं तो Mohit's height is equal to 3x तो जो 3x है according to question question की according क्या है कि जो 3x है वो किसके equal है 1.5 meter की क्योंकि Mohit की height दे दी गई है 1.5 meter वो टॉल है लंबा है तो हमें यहां से क्या मिलेगा हमें x की value मिलेगी तो 3 x से multiply में है तो इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा डिवाइड में हो जाएगा 1.5 upon 3 meter लिखेंगे तो यह क्या हो जाएगा इसको जब आप डिवाइड करोगे न तो यह value आएगी क्या 0.5 meter ठीक है तो x की value में क्या मिलेगे 0.5 meter हमें किसकी height बतानी है रोहित की height तो रोहित की height हम क्या माने थे कि 4 x है तो हम लिखेंगे रोहित रोहित height is equal to 4 multiplied by x की value क्या आगई 0.5 आगई 0.5 meter तो क्या हो जाएगा 2.0 meter यह हमारा answer जाएगा मतलब रोहित की height क्या है 2 meter है ठीक है इस तरह करते हैं ठीक इसके बाट 10 के कह रहा है कि रेखा रूबी have some money रेखा रूबी के पास कुछ पैसे है the ratio of their money is 5 is to 6 ratio जो money का जो ratio देगा है वो 5 is to 6 है ruby has rupees 120 ruby के पास 120 rupees है how much money does रेखा है तो रेखा के पास कितना होगा सीम जैसे मैंने question number 9 बताया सीम वैसे आपको question number 10 भी करना है ठीक है तो चलिए इस exercise को करिएगा कहीं कोई problem होगी मेरे से ask करिएगा ठीक है okay thank you उब। हाँ